Hello super Indians, मेरा नाम है प्रशांत और स्वागत है आपका super saturday के एपिसोड नंबर 31 में। और एक बार फिर हम हाजिर हैं इस वीक के सारे मेजर news अपडेट्स के साथ। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं marvel की अपडेट से। तो हमारी ये पहली अपडेट डायरेक्टली mcu से तो नहीं है, बट इससे जुड़ी ज़रूर है। तो कुछ खबरें आ रही हैं कि वार्नर ब्रोज अब अपने DCEU के लिए केविन फाइगी जैसा बंदा ढूंढ रहे हैं ताकि एक सेंट्रल फिगर मिल सके उनके DCEU को। अब केविन फाइगी की तरह का रोल टेक ओवर करने के लिए डेडलाइन ने यह रिपोर्ट दी है कि वार्नर ब्रोज अपने पुराने एग्जीक्यूटिव डैन लिन से बात कर रहे हैं। वहीं वेराइटी ने अपडेट दी कि ऐसी कोई ऑफिशियल news नहीं है लिन को लेके, बट हाँ वार्नर ब्रोज उनको लेके डिस्कस जरूर कर रहा है। और वैसे भी जिस भी बंदे को चुना जाएगा वो सीधे नए CEO ज़ैस्लव को रिपोर्ट करेगा। सो let's see कि DCEU का ये केविन फाइगी ढूंढने वाला काम कितना सक्सेसफुल होता है। वैसे डैन लिन को लेके आपके क्या ओपिनियन है, हमें कमेंट में जरूर बताएं। अब हमारी पहली प्रॉपर marvel अपडेट है कि D23 Expo के कुछ शेड्यूल रिलीज किए गए हैं और इनमें उन प्रोग्राम्स का जिक्र है जिन्हें लाइव स्ट्रीम किया जाएगा। वैसे कुछ प्रोग्राम्स एक्सक्लूसिव अटेंडीज के लिए रखे गए हैं और कुछ स्ट्रीम किए जाएंगे, और इन स्ट्रीम किए जाने वाले शोज में मोस्टली कॉमिक रिलेटेड हैं और डिज्नी थीम पार्क्स रिलेटेड हैं और एक आधे अवार्ड शोज हैं, तो आप उन्हें चेकआउट कर सकते हो। अगली अपडेट है थॉर लव एंड थंडर से रिलेटेड। तो थॉर लव एंड थंडर की अब डिजिटल और फिजिकल रिलीज होने वाली है और स्क्रीन रैंट ने यह रिपोर्ट किया है कि उनमें कई सारे डिलीटेड सीन्स होंगे, जैसे जूस को ढूंढना, गार्डियंस ऑफ the Galaxy से एक लंबा कॉन्वर्जेशन और कई सारे डिलीटेड सीन्स। वैसे इस लिस्ट को देखोगे तो फिर भी यही लगेगा कि ये सीन्स डाल दोगे फिर भी मूवी अंडरवेलमिंग ही रहेगी। तो once a disappointment always a disappointment. हाँ वैसे याद आया, थॉर लव एंड थंडर 8 सितंबर से डिजिटली रिलीज कर दी जाएगी। अब अगली अपडेट है हमारे फेवरेट लुइस के लिए। तो पेना जो एंटमैन मूवीज में लुइस का रोल प्ले करते हैं, उनसे अभी एक रीसेंट इंटरव्यू में पूछा गया कि क्या वो Ant-Man and the Wasp Quantumania में होंगे, जिसपे उन्होंने गोलमोल जवाब दे दिया और कुछ भी कंफर्म नहीं बताया। अब हम सब जानते हैं कि कर्ट का रोल करने वाले डेविड पहले ही मना कर चुके हैं कि वो एंटमैन के तीसरे पार्ट में नहीं रहने वाले। ऊपर से पेना का ऐसा जवाब हम फैंस को थोड़ा उदास कर सकता है, बट होप सो कि मूवी में एक छोटा सा ही सही बट पेना का रोल जरूर हो। अब अगली अपडेट है आयरन हार्ट से रिलेटेड। तो अभी हाल ही की Hasbro Titan Hero series toy set निकाला गया और इसमें वकांडा फॉरएवर से 3 कैरेक्टर के टॉयज आए, जिनमें एक आयरन हार्ट का नया सूट था। वैसे ये सूट मार्क 2 होगा या मार्क 3 ये कहा नहीं जा सकता, बट इतना तो साफ है कि ये पिछले वाले आर्मर से ज्यादा अपग्रेडेड है। बट ऑनेस्टली मुझे वो पहला वाला ज्यादा बढ़िया लगा था, बट let's see कि मूवी में ये नया आर्मर क्या क्या कमाल दिखाता है। वैसे अगर आपको ये आर्मर कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताएं।
अब अगली अपडेट है स्पाइडरमैन से रिलेटेड। तो स्पाइडरमैन नो वे होम की एक्सटेंडेड कट का एक नया ट्रेलर सोनी ने रिलीज किया है, जो कि इसके थिएट्रिकल री रिलीज से पहले आई है। वैसे ये मूवी 31 अगस्त से इंडोनेशिया में रिलीज होगी, बट देखा जाए तो इस 30 सेकेंड के ट्रेलर में कुछ भी नया नहीं दिखाया गया है। बट लगता है कि सोनी एकदम लग गया है कि कैसे भी करके इस मूवी को मिल्क करते रहना है। अगली खबर है कि मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस से कुछ डिलीटेड सीन्स के आर्ट वर्क्स रिलीज किए गए हैं और इन आर्ट वर्क्स में यह देखा जा सकता है कि जिस सीन में डॉक्टर और चावेज पोर्टल से भागते हैं तो ओरिजिनली वांडा भी उनके पीछे आने वाली थी और मल्टीवर्सल ट्रैवल के बीच में ही स्ट्रेंज और वांडा की एक शॉर्ट ब्रॉल होती। तो ये सीक्वेंस अब निकाला गया है। वैसे इस चीज को वो एंड अप कैसे करते हैं ये नहीं बताया गया, बट क्या ही फायदा अब। अगली अपडेट है कि सोनी ने फाइनली एक ऐसा पोस्टर रिलीज किया है जिसमें पहली बार टोबी और एंड्रू को भी इंक्लूड किया गया है और इस बार इस पोस्टर में चार्ली कॉक्स यानी कि मैट मर्डॉक को भी इंक्लूड कर दिया गया है। तो ये एक अच्छी बात है कि mcu आगे बढ़कर अपने अपकमिंग हीरो को फीचर करवा रहा है और उन्हें ऐसा करना भी चाहिए, कॉज चार्ली कॉक्स का Daredevil कितना ज्यादा फैन फेवरेट है ये मुझे बताने की जरूरत नहीं। और इस वीक marvel की बस इतनी ही सी अपडेट थी। अब चलते हैं DC की अपडेट्स पे। तो सबसे पहला अपडेट है कि DCEU ने फिर अपना रंग दिखा दिया है और दो मेजर प्रोजेक्ट्स को डिले कर दिया गया है और वो है शज़ैम फ्यूरी ऑफ गॉड्स और एक्वामैन the lost kingdom. तो हाँ जी, शज़ैम अब इस साल नहीं आने वाली, ये अब आएगी अगले साल एक्वामैन की पुरानी डेट पे और एक्वामैन शिफ्ट हो गया है दिसंबर में। वहीं फ्लैश मूवी की डेट क्या वही रहेगी या वो भी डिले होगी, इस पे कोई अपडेट नहीं है। तो कुल मिला के DCEU ने फिर एक बार अपने फैंस को गर्म करके ठंडा छोड़ दिया। अगली अपडेट है HBO Max की तरफ से। तो अभी कुछ वक्त पहले HBO Max ने कुछ नॉन वाइट एम्प्लॉयज को फायर कर दिया था, इसलिए पुराने वर्कर्स अब ये कह रहे हैं कि हो सकता है कि HBO Max अब लेफ्ट विंग प्रोजेक्ट्स को बनाने से मना कर दे और इस पे वर्कर्स ने ये चिंता जताई है कि इससे कंटेंट की डाइवर्सिटी कम हो जाएगी। वैसे अगर ये बच्चियों के शो में एडल्ट जोक्स और मोटिव्स और ह्यूमन ऑब्जेक्टिफिकेशन को डाइवर्स कहते हैं तो फिर क्या ही कहने। वैसे ये नो लेफ्ट विंग सुन के ये मत सोचना कि कहीं डेविड जैसलव का असली नाम देवेंद्र जायसवाल तो नहीं। नेक्स्ट अपडेट है कि एक्वामैन the lost kingdom से ये कुछ ऑफिशियल कॉन्सेप्ट आर्ट्स रिलीज किए गए हैं और ये आर्ट सच में कमाल के हैं। इनमें हम आर्थर और ब्लैक मैंटा का एक क्लोजअप ब्रॉल को देख सकते हैं। अब जेसन मोमोआ की तरफ से एक दिलचस्प बयान आया है। उन्होंने कहा है कि Aquaman 2 के रिशूट्स के दौरान उन्हें बेन एफ्लेक के साथ शूटिंग करके बड़ा मजा आया और बेन एक कमाल के इंसान है, ये भी मोमोआ ने बताया। तो हाँ जी, एक्वामैन में बेन एफ्लेक, ये इंटरेस्टिंग बात है। और होप सो कि Batfleck is back in action in DCEU।
वहीं बैटगर्ल मूवी के डायरेक्टर आदिल एल अरबी ने एक स्टेटमेंट जारी किया है। उन्होंने कहा है कि मूवी में बहुत सारा काम बाकी था। स्नाइडर कट की तरह इस मूवी को इसके करंट स्टेट में बिल्कुल रिलीज नहीं किया जा सकता था। मूवी में ना वीएफएक्स हुई थी और ना ही कुछ और हुआ था। इनफैक्ट कई सारे सीन्स शूट तक नहीं हुए थे। तो अगर इन सब बातों को सच माना जाए तो भैया फिर वार्नर ब्रोज ने इसे कैंसिल करके सही ही किया, कॉज वैसे भी एक आधी अधूरी मूवी रिलीज करके वो खुद के ही इज्जत का रायता फैलवा लेते। अब अगली न्यूज ना वाकई इंटरेस्टिंग है। हाल ही में एक स्टडी में एक रिपोर्ट सामने आई है कि अमेरिका में हर 5 में से 2 बंदा अब ये मानने लगा है कि दी फ्लैश जैसी मूवी जो कि एक इतने कंट्रोवर्शियल एक्टर को फीचर कर रही है उसे रिलीज नहीं होनी चाहिए। यानी सोचो यार कि अब लोगों के ओपिनियन तक स्टडीज में आने लग गए हैं। मतलब क्या जबरदस्त छाप छोड़ी है लॉर्ड एजरा ने। बट let's see कि आगे क्या होता है। नेक्स्ट अपडेट है बैटमैन से रिलेटेड। तो बैटमैन की सीक्वल की स्क्रिप्ट मोस्ट प्रोबेबली अगले वीक से लिखना शुरू कर दिया जाएगा। बट बैटमैन से ही रिलेटेड एक बुरी खबर भी आई है कि बैटमैन के सीक्वल में बैरी कियोगन का जोकर आएगा या नहीं, इस पे अभी कुछ साफ नहीं कहा जा सकता। वैसे देखा जाए तो मैं बैरी के जोकर को लेके बहुत एक्साइटेड रहूंगा। बंदे के कुछ मिनट का क्लिप ही मुझे हाइप अप कर दिया था एंड उसका पोर्ट्रेयल काफी स्ट्रांग होगा ऐसी फील भी आई थी। सो let's hope कि जोकर को ही सीक्वल में फीचर किया जाए। तो ये थे DC के news. अब चलते हैं कुछ मेजर Hollywood Updates पे। तो गेम ऑफ थ्रोन्स की prequel House of the Dragons के सेकेंड सीजन को अभी से ही अनाउंस कर दिया गया है, क्योंकि जब इसका पहला एपिसोड प्रीमियर हुआ था तो उससे लगभग 20 मिलियन लोग अभी तक स्ट्रीम कर चुके हैं। तो भाई यार इन आंकड़ों के बाद तो कोई भी सेकेंड सीजन अनाउंस कर ही देगा। वहीं अगली अपडेट है मैड मैक्स के तरफ से। तो मैड मैक्स के प्रीक्वल पे भी अब वर्क चल रहा है, जिसके सेट से कुछ इमेजेस आई हैं जिसमें हम अपने थॉर यानी क्रिस हेम्सवर्थ को देख सकते हैं, जिसमें थॉर अब जाके बाकायदा एक वाइकिंग लग रहा है। एनीवेज फिलहाल के लिए क्रिस इस मूवी में किस रोल में नजर आएंगे वो अभी कंफर्म नहीं किया गया है, बट देख के तो लग रहा है कि क्रिस का अच्छा खासा रोल हो सकता है। वैसे टॉम हार्डी वाली मैड मैक्स आपको कैसी लगी थी हमें कमेंट में जरूर बताएं। अब अगली अपडेट है दी बॉयज के सीजन 4 से। तो सीजन 4 के कास्ट को एक्सपैंड किया गया है और अब इसमें जेफरी डीन मॉर्गन को भी ऐड कर दिया गया है। I mean ये सीरीज कमाल ही करती जा रही है यार अपने कास्टिंग्स के साथ। अगर आप जेफरी को जानते होंगे तो आप जानते हैं कि ये कितने कमाल के एक्टर हैं। अब चाहे वो the walking dead से हो या फिर रैम्पेज और अनहोली जैसी मूवीज, बंदे के पास कमाल की रेंज है। सो यार दी बॉयज अब क्या कमाल करता है वो देखना मजेदार होगा। अब बात करते हैं थोड़ा सैंडमैन के ऊपर। तो नेटफ्लिक्स की टॉप सीरीज बन चुकी सैंडमैन के बारे में अब कहा जा रहा है कि शायद इसका सेकेंड सीजन नहीं आएगा। राइटर नील गायमन ने कहा कि भले उनकी स्टोरी टॉप बन चुकी है बट वो इतनी महंगी बन जाती है प्रोड्यूस करते वक्त कि शायद इसका सेकेंड सीजन ना आ पाए। अब इस पे आपका क्या मानना है हमें जरूर बताएं।
नेक्स्ट अपडेट है अम्ब्रेला अकेडमी से। तो अम्ब्रेला अकेडमी को उसके फोर्थ और फाइनल सीजन के लिए रिन्यू कर दिया गया है। अब ये न्यूज आई है इसके सीजन 3 के हिट होने के बाद, कॉज इसकी सीजन 3 लगातार 5 हफ्तों तक टॉप 10 पे रही थी, तो ये तो होना ही था। वहीं अगली अपडेट है कि मॉन्स्टर वर्स का सबसे जाना माना नाम किंग कॉन्ग अब डिज्नी प्लस पे आने वाला है। हाँ जी, आपने सही सुना, किंग कॉन्ग पर अब एक सीरीज आने वाली है और ये सीरीज फोकस्ड होगी कॉन्ग के ओरिजिन पे, उसके होम वर्ल्ड और उससे जुड़ी मैजिकल मिस्ट्रीज पे। तो ये सीरीज का फोकस ऑफ प्लॉट बड़ा कमाल का लग रहा है और मैं तो सच में चाहता हूं कि मॉन्स्टर वर्स के कैरेक्टर्स को डीपली एक्सप्लोर करना चाहिए, कॉज इन्हें देखने में अलग ही मजा आता है यार। अब हाल ही में जेसन मोमोआ ने फास्ट 10 से अपने विलन वाले रोल का एक छोटा सा टीज दिया। उनका कहना है कि मूवी में उनका कैरेक्टर थोड़ा सैडिस्टिक होगा। वैसे यार ऑनेस्टली मैं तो बस स्क्रीन पे डोमिनिक टोरेटो को पिटते हुए देखना चाहता हूं। ससुरा स्ट्रीट रेसर हो के भी ट्रेंड एजेंट्स और डेकर्ड शॉ जैसे एक्सपीरियंस्ड मार्क्समैन को कैसे कूट देता है समझ नहीं आता। तो ये तो रहे Hollywood के अपडेट्स। अब बारी है हमारे weekly anime segment Saturday senpai का। तो सबसे पहली अपडेट है कोनोसुबा फैंस के लिए। तो मेगुमिन की स्पिन ऑफ Anime को उसका पहला ट्रेलर मिल गया है और ये रिलीज कर दी गई है, तो ट्रेलर आप जरूर चेकआउट करें। नेक्स्ट अपडेट है वन पीस से। तो वन पीस रेड मूवी 20 दिन में 10 बिलियन येन की कलेक्शन कर चुकी है, तो ये एक सच में बड़ी अचीवमेंट है। वैसे वन पीस से एक स्पेशल शैंक्स एपिसोड का प्रीव्यू भी रिलीज किया गया है। अगली अपडेट है रिकॉर्ड ऑफ रैग्नारॉक से। तो इसके सीजन 2 से एक अपडेट ट्रेलर रिलीज किया गया है जिसमें हम Jack the Ripper, Hercules, Tameemon Raiden और बुद्धा के वॉइसेस को सुन सकते हैं। सो let's see कि इनके सेकंड सीजन में एनिमेशन क्वालिटी कैसी होती है। वहीं अगली अपडेट है स्वॉर्ड आर्ट ऑनलाइन से। तो स्वॉर्ड आर्ट ऑनलाइन की नई मूवी को अब अननोन डेट तक डिले कर दिया गया है क्योंकि जापान में कोविड केसेस बढ़ने लगे हैं, इसलिए इस मूवी को डिले कर दिया गया है। और अपने एक रिसेंट इंटरव्यू में विनलैंड सागा के राइटर ने कहा है कि अब इस मांगा का एंड चैप्टर ज्यादा दूर नहीं है, कॉज उनके पास अब और रोड मैप्स नहीं बचे हैं जिन्हें एक्सप्लोर करना बाकी हो। वहीं अगली अपडेट है ड्रैगन बॉल फैंस के लिए। तो ड्रैगन बॉल की नई मूवी अपने अमेरिका रिलीज में बॉक्स ऑफिस को डोमिनेट कर रही है। अपने ओपनिंग वीकेंड में Dragon Ball super super hero movie एकदम टॉप पोजीशन पे बनी रही। सो let's see कि ये मूवी कैसी होती है। नेक्स्ट अपडेट है जुजुत्सु काइसेन से। तो इसके सीजन 2 से रिलेटेड न्यूज 18 सितंबर को आ सकती है। अब न्यूज चाहे जो भी आए, मैं तो चाहता हूं कि इन्हें सेकेंड सीजन 12 एपिसोड का रखना चाहिए सिर्फ गोजो के पास्ट आर्क पर, और शिबुया आर्क इन्हें सीजन 3 बना देना चाहिए ताकि पूरा सीजन 3 एकदम जॉब ब्रेकिंग एक्शन से भरा हो। मां कसम मजा ही आ जाएगा यार। But for now I am eager to see the man Toji Zenin in action. तो गाइस ये तो रहे इस वीक के सारे मेजर न्यूज अपडेट्स। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। साथ ही ऐसे ही सुपर ऑसम कंटेंट और न्यूज के लिए super india को सब्सक्राइब कर दें और सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस कर दें। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.